Hello viewer, gyaanroots channel में आपका स्वागत है। इस सीरीज में हम 12 मार्च 2023 के One Liner Current Affairs की चर्चा करेंगे। इस क्रम का प्रथम प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 12 मार्च को भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान धारवाड़ के स्थायी परिसर का उद्घाटन किया, यह किस राज्य में है? उत्तर है कर्नाटक। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 12 मार्च को कर्नाटक में 850 करोड़ रुपए की लागत से विकसित किया गया आईआईटी धारवाड़ का नया परिसर राष्ट्र को समर्पित किया है। इसका शिलान्यास प्रधानमंत्री ने फरवरी 2019 में किया था। अगला प्रश्न, 12 मार्च को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर विश्व के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया? उत्तर है हुबली, कर्नाटक। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 12 मार्च को कर्नाटक के हुबली में 1507 मीटर लंबे दुनिया के सबसे लंबे रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया है। इसे हाल में Guinness Book of World Records ने भी मान्यता दी है। अगला प्रश्न, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक के हुबली में विश्व के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया, इस रेलवे स्टेशन का नाम क्या है? उत्तर है सिद्धारूढ़ स्वामीजी हुबली स्टेशन। यह रेलवे प्लेटफॉर्म 1507 मीटर लंबा है। यह platform Hubli yard remodelling project का हिस्सा है। इस प्लेटफॉर्म के पहले गोरखपुर रेलवे स्टेशन का प्लेटफॉर्म सबसे लंबा प्लेटफॉर्म था। अगला प्रश्न, ऐतिहासिक दांडी मार्च की वर्षगांठ कब मनाई गई? उत्तर 12 मार्च। 12 मार्च को ऐतिहासिक दांडी मार्च की वर्षगांठ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महात्मा गांधी और इसमें भाग लेने वाले सभी लोगों को श्रद्धांजलि अर्पित की और कहा कि इसे विभिन्न प्रकार के अन्याय के खिलाफ एक दृढ़ प्रयास के रूप में याद किया जाएगा। आइए ऐतिहासिक दांडी मार्च के बारे में कुछ स्मरणीय तथ्यों को देख लें। नमक सत्याग्रह मार्च, जिसे 1930 के दांडी मार्च के रूप में भी जाना जाता है, भारत के स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में एक ऐतिहासिक घटना थी। ब्रिटिश शासन के खिलाफ सविनय अवज्ञा आंदोलन के हिस्से के रूप में गांधी जी के नेतृत्व में सत्याग्रहियों ने 12 मार्च से 5 अप्रैल 1930 तक अहमदाबाद में साबरमती आश्रम से दांडी के तटीय गांव तक मार्च किया था और समुद्री जल से नमक बनाकर अंग्रेजों द्वारा बनाए गए नमक कानून को तोड़ा था। अगला प्रश्न, देश भर के दिव्यांग उद्यमियों और कारीगरों के उत्पादों तथा शिल्प कौशल को प्रदर्शित करने वाला दिव्य कला मेला कहाँ शुरू हुआ? उत्तर है भोपाल। मध्य प्रदेश में 12 मार्च से दिव्य कला मेला आयोजित किया जा रहा है। इसका उद्देश्य देश भर के दिव्यांग उद्यमियों तथा कारीगरों के उत्पादों और शिल्प कौशल को प्रदर्शित करना है। दिव्य कला मेला का उद्घाटन मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल तथा केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार और राज्य मंत्री कुमारी प्रतिमा भौमिक ने किया। अगला प्रश्न, हाल ही में किस देश में दुनिया के सबसे सक्रिय ज्वालामुखियों में से एक माउंट मेरापी ज्वालामुखी के फटने से वहां के आसपास के गांवों में धुआं और राख फैल गई? उत्तर है इंडोनेशिया। मेरापी पर्वत एक शंक्वाकार ज्वालामुखी है और इंडोनेशिया के मध्य जावा और योग्यकार्ता के बीच की सीमा पर स्थित है। यह पृथ्वी के सबसे अधिक सक्रिय ज्वालामुखियों में से एक है और यह इंडोनेशिया का भी सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। यह 1548 के बाद से नियमित रूप से फूट रहा है। Thanks for watching the video. ऐसे ही जानकारी के लिए GyaanRoots चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।